हेलो दोस्तों, मैं अभिनव श्रीवास्तव आपके अपने channel English dose with ABHI में आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, डीएसएसबी की तरफ से नोटिफिकेशन जारी हो चुका है। जैसा कि दोस्तों हम जानते थे कि वैकेंसीज़ तो आनी ही हैं, लेकिन इतनी जल्दी आएंगी ये किसी ने नहीं सोचा था। तो दोस्तों आज ज़्यादा बात ना करते हुए आइए जल्दी से अपनी वीडियो को आगे बढ़ाते हुए चलते हैं अपने नोटिफिकेशन के बारे में। तो दोस्तों अगर आपने चैनल नहीं से किया है सब्सक्राइब तो जल्दी से कर लें और मेरे साथ जुड़ जाएं। तो आइए दोस्तों बढ़ते हैं अपनी आज की वीडियो की तरफ। दोस्तों इस वीडियो में हम जानेंगे पूरी जानकारी कि क्या है हमारी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, क्या है हमारा, कौन-कौन इसमें फॉर्म भर सकता है, सब कुछ एक ही वीडियो में। तो दोस्तों आइए बढ़ते हैं। दोस्तों आप देख सकते हैं जैसा कि ये आज बारह तारीख है और आज ही ये नोटिफिकेशन आउट हुआ है। और आप देख सकते हैं यहाँ पर कि ओपनिंग डेट जो है एप्लीकेशन फॉर्म की है वो पच्चीस मई दो हज़ार इक्कीस है। और दोस्तों यहाँ पर चौबीस जून दो हज़ार इक्कीस तक आपकी आखिरी डेट है। यहाँ तक मतलब इस डेट तक फॉर्म फ़िलहाल आपके नोटिफिकेशन के अकॉर्डिंग फॉर्म भरे जाएंगे दोस्तों। तो अब आप दोस्तों जानते हैं आ, सभी लोगों के पास अलग-अलग डिप्लोमाज हैं, किसी ने बीएड किया है, किसी ने बीटीसी, किसी का बीएलएड है। तो दोस्तों कौन एप्लीकेबल है किस वैकेंसी के लिए दोस्तों उसके बारे में चर्चा करते हैं। और उसके पहले दोस्तों हम देख सकते हैं जैसा कि हमारे पास यहाँ पर जो है अलग-अलग जो है पदों के लिए यहाँ पर वैकेंसीज आई हुई हैं। तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं कि टीजीटी हिंदी के लिए यहाँ पर वैकेंसी हैं, टीजीटी आपके मेल फीमेल तो कैटेगरी अलग ही है, नेचुरल साइंस है, मैथ्स के लिए है दोस्तों, सोशल साइंस है आपका, या फिर बंगाली है, प्राइमरी टीचर्स के लिए भी आपकी वैकेंसी, असिस्टेंट टीचर या नर्सरी असिस्टेंट टीचर के लिए, या फिर आपके एलडीसी जो जूनियर सेक्रेटरी असिस्टेंट होता है, काउंसलर है या हेड क्लर्क है, इन सभी पदों के लिए अलग-अलग पटवारी, असिस्टेंट टीचर आपका प्राइमरी, ये सभी के लिए दोस्तों अलग-अलग फॉर्मेट्स में वैकेंसीज निकाली गई हैं। तो दोस्तों अब आते हैं दोस्तों बढ़ते हैं कि आप देख सकते हैं एडवर्टाइजमेंट आपका नंबर, यहाँ पे एडवर्टाइजमेंट नंबर ये आपका लिखा हुआ है, इसको आप ध्यान से देख सकते हैं। दोस्तों अगर पहली वैकेंसी की बात करें तो आपका ये पहली वैकेंसी है आपकी ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर, मतलब टीजीटी हिंदी, हिंदी के लिए दोस्तों ये आपके लिए निकली है। तो दोस्तों इसकी बात करते हैं अगर हम टोटल वैकेंसीज़ की तो ये फाइव हंड्रेड फिफ्टी वन है। और अगर एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात करें दोस्तों तो इसमें आपका बीए ऑनर्स, अ, आ जाएगा जो कि मॉडर्न, अ, इंडियन लैंग्वेज में होगा, या फिर आपने एमआईएल किसी भी इक्विवेलेंट कोर्स को कर रखा है फोर्टी फाइव परसेंट मार्क्स के साथ में। और या फिर दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे डिग्री या डिप्लोमा, आपके पास कोई भी डिग्री या डिप्लोमा हो जो है जो टीचिंग से रिलेटेड हो, आपको हिंदी का थोड़ा बहुत, अ, ज्ञान होना चाहिए। और आपको दोस्तों एक इंपॉर्टेंट फैक्ट जो ये है आपका मैंडेटरी पार्ट, जो इसमें आपको सीटेट पास होना चाहिए जी।
अगर एक्सपीरियंस की बात करें तो एक्सपीरियंस को नील रखा गया है और पे स्केल आप देख सकते हैं कि आपका ये नाइन थाउजेंड थ्री हंड्रेड से thirty four thousand eight hundred तक रखा गया है, छियालीस सौ ग्रेड पे है दोस्तों। और एज लिमिट आपका दोस्तों ये थर्टी टू ईयर्स से आपका जो है दोस्तों थर्टी टू ईयर्स से आपका ये जो है कम होना चाहिए दोस्तों। और एज रिलैक्सेशन आपका जैसा जो भी रिजर्वेशन कैटेगरी में आते हैं उसका उस हिसाब से उसको रिलैक्सेशन मिल जाता है। और दोस्तों अगर आगे की बात करें तो हमारा दूसरा जो है आपका हिंदी के लिए ही मेल टीचर्स के लिए है, सेम उसमें एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया और सभी कुछ सेम क्वालिफिकेशन है। अगर हम मैथ्स इसमें दोस्तों आप नेक्स्ट देख सकते हैं कि आपका टीजीटी नेचुरल साइंस के लिए लिखा हुआ है और इसके लिए दोस्तों आपको बैचलर डिग्री पास होना चाहिए, जो ऑनर्स हो या आप नॉर्मल भी किसी बैचलर डिग्री को फोर्टी फाइव मार्क्स आपने अचीव किए हों। और दोस्तों आपके पास ये जो है जो आप देख सकते हैं at least one out of the following should have been the electric. आप यहाँ यहाँ पर कोई भी एक आपका सब्जेक्ट होना चाहिए, जैसे इंग्लिश है, मैथमेटिक्स, नेचुरल या फिजिकल साइंस या सोशल साइंस, कोई भी आपके पास एक मेन सब्जेक्ट के तौर पर होना चाहिए। और यहाँ पर दोस्तों आपको आ, कोई डिग्री डिग्री या डिप्लोमा जो आपने टीचिंग से रिलेटेड कर रखा हो, जैसे बीएड है या आपका जो है दोस्तों बीएड आपने कर रखा हो या फिर और भी जो अलग अलग टीचिंग डिप्लोमाज हैं वो भी इसके अंतर्गत आ जाएंगे। और अगर एक्सपीरियंस की बात करें तो दोस्तों इसके लिए एक्सपीरियंस भी नील रखा गया है। इसी तरह दोस्तों अलग अलग पोस्ट आपके अलग अलग सब्जेक्ट के लिए हैं, जैसे आपने नेचुरल साइंस के लिए देख लिया है दोस्तों, आपका ये यहाँ पे टीजीटी मैथ्स के लिए दोस्तों ये फीमेल का है आपका दिया हुआ है। और इसी तरीके से दोस्तों अलग अलग प्रकार की वैकेंसीज़ को निकाला गया है, जैसे आपका टीजीटी मैथ्स मेल के लिए है और ये आपका सोशल साइंस के लिए दिया हुआ है, यहाँ पर आपका ये सोशल साइंस फीमेल है। और इसी तरह से अलग अलग ये बंगाली आपका टीजीटी बंगाली के लिए है। ये असिस्टेंट टीचर दोस्तों नर्सरी असिस्टेंट टीचर के लिए आपका ये निकला हुआ है। इसकी अगर बात करें दोस्तों तो सीनियर सेकेंडरी जो है स्कूल जो क्लास ट्वेल्व आप टेन प्लस टू की बात कर सकते हैं, मतलब क्लास ट्वेल्व आपका पास सर्टिफिकेट होना चाहिए या उसके कोई भी उसके इक्विवेलेंट दोस्तों कोई भी कोर्स होना चाहिए विथ एटलीस्ट फोर्टी फाइव आपके परसेंट मार्क्स के साथ में होना चाहिए। और दोस्तों आपके पास सेकंड पॉइंट आप देख सकते हैं कि कोई भी डिप्लोमा या certificate in nursery teacher education programme of a duration of not less than two years, मतलब आपको कोई भी ऐसा कोर्स आपने टीचिंग में कर रखा हो जो दो साल से दोस्तों कम का ना हो, दो साल कम से कम दो वर्ष का जो है वो कोर्स हो। और उसमें दोस्तों या फिर आपने बीएड कर रखा हो, बीएड नर्सरी जो है किसी भी रिकॉग्नाइज्ड इंस्टीट्यूट से, and must have passed Hindi at secondary level. और दोस्तों आपको सेकेंडरी लेवल पे हिंदी से पास, हिंदी पास होना चाहिए आपको। और अगर इसके लिए एक्सपीरियंस की बात करें तो दोस्तों ये भी नील है। अगर पे स्केल आपका सेम पे स्केल है और सेम क्वालिफिकेशन दोस्तों इसके लिए भी रखी गई है। अगर हम दोस्तों आगे बात करें तो आपका एक काउंसलर के लिए यहाँ पर रखा गया है, तो काउंसलर के लिए आपकी जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है बैचलर्स डिग्री इन साइकोलॉजी है। इसी तरह दोस्तों अलग अलग आपके जो है यहाँ पर एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रखा गया है। दोस्तों अगर बात करें आपके असिस्टेंट टीचर प्राइमरी, दोस्तों ये आपका जो मेन टारगेट यहाँ पर रहता है सभी के लिए स्पेशली, तो असिस्टेंट टीचर अगर प्राइमरी की अगर बात करें तो दोस्तों आपकी total number of vacancies four hundred thirty four हैं दोस्तों। और इसके अगर हम क्वालिफिकेशन की बात करें, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया अगर इसका हम देखें, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन दोस्तों, तो वो हमारा सीनियर सेकेंडरी जो है लगभग वही आपका टेन प्लस टू आपने जो है फिफ्टी परसेंट मार्क्स के साथ में टू ईयर डिप्लोमा आपका कोई एलिमेंट्री एजुकेशन में, मतलब आप जैसे डी एल एड आपने किया हो या इस तरह से किसी भी आपने टीचिंग कोई सर्टिफिकेट आपके पास हो तो आप जो है उसके लिए वैलिड हैं दोस्तों। अब दोस्तों अगर आगे की बात करें और भी दोस्तों, हाँ आपने ये इम्पोर्टेंट है इसलिए आप समझ लीजिए कि इसमें टू इयर्स का आपने जैसे आपने बीटीसी किया है या फिर आप डीएलएड किए हुए हैं दोस्तों, एनआईओएस डीएलएड इसमें दोस्तों नहीं दिया गया है क्योंकि वो दो वर्ष से कम में आता है, आप ये बात ज़रूर ध्यान रखें आपका दोस्तों। और इसमें आपने सीनियर सेकेंडरी आपके साथ में अगर आपने चार साल का बी एल एड कर रखा है, जिसे bachelors bachelor of elementary education भी दोस्तों कहते हैं, तो वो भी आ, वो भी कैंडिडेट्स में जो है वैलिड हैं इसके लिए। दोस्तों अगर बात करें कि आपने स्पेशल एजुकेशन में भी अगर कुछ डिप्लोमा किसी तरह का कर रखा है तो वो भी इसके लिए वैलिड हैं दोस्तों। या आपने ग्रेजुएशन के साथ में टू इयर्स का जो है कोई डिप्लोमा कर रखा है तो वो भी उसके लिए वैलिड हो जाएंगे। और दोस्तों अगर बात करें तो आपको जो है सीटेट दोस्तों जो है पास हो होना ज़रूरी है, और आपके पास हिंदी या उर्दू या पंजाबी या इंग्लिश में से कोई भी ना कोई एक सब्जेक्ट आपके पास सेकेंडरी लेवल पर होना ज़रूरी है दोस्तों। अगर एज रिलैक्सेशन की बात करें तो आपको फाइव परसेंट एज रिलैक्सेशन मिलता है, जो भी आपके एस सी, एस टी या ओ बी सी कैटेगरी या फिर आपके फिज़िकल हैंडीकैप में आते हैं उनको दोस्तों मिलता है। पे स्केल दोस्तों आपका वही है, बयालीस सौ का ग्रेड पे है आपका, और सेम आपका जो है क्वालिफिकेशन मोस्टली जब भी सबका क्वालिफिकेशन एटलीस्ट सेम ही है। हेड क्लर्क की बात करें तो ये आप देख सकते हैं दोस्तों, मैंने ऑलरेडी यहाँ पे ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन है, तो आप कोई भी प्रॉब्लम होनी नहीं चाहिए। अब दोस्तों अब आते हैं अपने अगले जानकारी की तरफ बढ़ते हैं। तो दोस्तों अगली जानकारी जो है, अगर हम बात करें कि इस इस फॉर्म को भरने के लिए हमें कितने रुपए हमारी फ़ीस है, तो दोस्तों वो हंड्रेड रुपीज़ फ़ीस हमारी यहाँ पर रहेगी जो है, जो हमें पे करनी पड़ेगी अपने फॉर्म को भरने के लिए। अब दोस्तों आगे बढ़ते हैं अगर हम, तो आगे आप देख सकते हैं अब जो नेक्स्ट मैं लेने लेकर आने वाला हूं दोस्तों वो इम्पोर्टेंट पार्ट है कि आप दोस्तों क्या करेंगे, कैसे तैयारी करेंगे, आपको क्या-क्या पढ़ना है इसकी तैयारी करने के लिए। तो दोस्तों उसके लिए आप अगर यहाँ SYLLABUS पर ध्यान दीजिए तो दोस्तों इसमें दो तरह के टीयर वन और टीयर टू भी रहेगा। तो उसमें एक टेक्निकल जो आपकी वैकेंसीज़ हैं उसके लिए एक मतलब अलग एग्जामिनेशन रहेगा और जनरल के लिए अलग रहेगा। तो दोस्तों फर्स्ट जो एग्जामिनेशन वन टीयर फर्स्ट है उसके लिए दोस्तों ये सेम रहेंगे, चाहे वो आप जनरल एग्जामिनेशन देने जा रहे हैं या फिर टेक्निकल देने जा रहे हैं। तो दोस्तों अगर हम इसमें सबसे पहली बात आप ध्यान रखिए कि यहाँ आपके पास एक जनरल अवेयरनेस का जो है सेक्शन रहेगा और जिसमें दोस्तों हम नॉर्मल से अपने जो भी एनवायरनमेंटल है हमारा जो है, जैसे आप ईवीएस से रिलेटेड आप रख सकते हैं, आपका ज्योग्राफी है, इकोनॉमिक्स है, जो हमारी दैनिक जीवन में साइंस का यूज़ हम करते हैं जो है उससे रिलेटेड क्वेश्चंस बनेंगे आपके दोस्तों, या फिर आपके नेशनल या इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस हैं, स्पोर्ट्स से रिलेटेड है, आर्ट या कल्चर है दोस्तों, हिस्ट्री है, पॉलिटी है, कॉन्स्टिट्यूशन है, इन सभी सब्जेक्ट से दोस्तों रिलेटेड क्वेश्चंस आपके एग्जामिनेशन में बनेंगे। अब दोस्तों अगर हम बात करें कि हमारा जो जनरल इंटेलिजेंस जो है और रीजनिंग एबिलिटी है, तो रीजनिंग एबिलिटीज़ में दोस्तों आपके जो क्वेश्चंस बनेंगे वो एनालॉजी है, आपका सिमेट्री डिफरेंसेस या स्पेस विजुअलाइजेशन है, कॉन्सेप्ट रिलेशनशिप दोस्तों जो ब्लड रिलेशनशिप के क्वेश्चन आते हैं, या फिर आपका वर्बल और नॉन वर्बल जो आपकी वर्बल या नॉन वर्बल भी जाएंगे। और दोस्तों इसी तरीके से आपका अर्थमेटिक या न्यूमेरिकल एबिलिटी भी आ जाएगी, उसमें आपको दोस्तों परसेंटेज, टाइम वर्क एवरेज या प्रॉफिट लॉस है, आप डिस्काउंट या फिर simple interest, S I, C I, time work, time distance, table और ग्राफ जो आपका डाटा इंटरप्रिटेशन होता है जो डी आई जिसमें आता है वो भी आ जाएगा दोस्तों। अब दोस्तों अगर हिंदी लैंग्वेज की बात करें तो हिंदी लैंग्वेज में आपका आ, वही हिंदी व्याकरण जो आपकी आती है या वोकेबलरी है, आपके जो है पर्यायवाची, विलोम शब्द, वाक्यांश के लिए एक शब्द, ये सभी जो है दोस्तों ये जो ग्रामर पोर्शन है उसका, और थोड़ा सा इतिहास, हिंदी साहित्य के इतिहास से भी पूछा जा सकता है। और अगर इंग्लिश लैंग्वेज की बात करें दोस्तों तो इंग्लिश लैंग्वेज में भी बिल्कुल यही रहेगा, बस सिर्फ लैंग्वेज हिंदी और इंग्लिश का अंतर है, उसमें भी उसमें ग्रामर पूछी जाएगी और आपका जो वोकेबलरी से रिलेटेड है जैसे आपका पर्यायवाची या synonym, antonym, synonyms, one word substitution, homophones, ये सभी दोस्तों ये सब कुछ आपका पूछा जाएगा। तो दोस्तों लगभग मैंने अपनी तरफ से पूरी आपको जानकारी दे दी है इस वीडियो से संबंधित, इस नोटिफिकेशन से संबंधित सारी जानकारी मैंने आपको देने की कोशिश की है। अगर कोई फिर भी डाउट रह जाता है तो आप कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं। और दोस्तों जैसा कि आपका नोटिफिकेशन आ चुका है तो अब आप लोग तैयारी में ज़रूर लग जाइए और उम्मीद करूंगा मैं कि आप अपना बेहतर प्रयास करेंगे और अपने भविष्य को उज्जवल बनाने के लिए पूरी तरह से मेहनत करते हुए अपने लक्ष्य की प्राप्ति को सॉरी लक्ष्य को प्राप्त करेंगे। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही, धन्यवाद। अगर अच्छा लगा हो दोस्तों तो प्लीज़ आप मैक्सिमम लोगों तक इसे पहुंचाएं, क्योंकि नोटिफिकेशन निकल चुका है। तो तैयारी अभी से जब आप करेंगे दोस्तों तो आगे जा कर के आपको प्रॉब्लम्स नहीं होंगी और आप अपना बेहतर जो है रिस्पांस दे पाएंगे, अपना बेहतर रिजल्ट और पाने की कोशिश करते हुए अपने लक्ष्य को प्राप्त कर पाएंगे। तो दोस्तों तैयारी करिए, best of luck, thanks for watching, thank you.